दोस्तों गर आप InFocus Vision 3 लेने की सोच रहे हो तो आप ये वीडियो देखतरी है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे प्रोज और कॉन्स InFocus Vision 3 के ये वीडियो देखकर आप डिसाइड कर पाओगे ये जो फोन है InFocus Vision 3 ये आपके लिए सही रहेगा या नहीं ये जो प्रोज अगर आपको ये वीडियो बसंद आए तो वीडियो को लाइक करने के साथ आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं साथ में बैल आकन भी दबाजेना ताकि आपको निए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे चलिए स्टार्ट करते हैं तो सब्सक्राइब टॉटरूर्ष चैनल इंट्रस्टिंग अइंट्रेशंस टैक सब्सक्राइब देखने बहुतनी कैस्तों तो अब बात करते हैं सब्सक्राइब ग्यान पयार्ण इस iniاز helpful बगो प्रफ्रेसर 6737T प्रस्रेसर मिलता है 18-29 इस्पेक्ट रिशो 5.7 इच का स्क्रीन मिलता है HD और इस फोन में हमें 4000 mmH की बैटरी मिलती है 13 MP का कैमरा मिलता है और साथ में 8 MP का सेलफी कैमरा मिलता है तो यह तो रही तो रही इस पैसीफिकेशन लेकिन एक महीना हो गया भाईया मुझे इस phone को यूज करते हुए और मैं जान चुका हूं काफी pros and cons इस phone के शायद मुझे लगता है कि इस phone के pros and cons मिल से अच्छे और कोई बता नहीं सकता तो आप इस वीडियो को लास तक ज़रूर से देखते रहिए तो दूस्तों सबसे पहले बात करते हैं gaming की तो जो भी इस phone को लेना चाहेगा उसके मन में सबसे पहला question होगा कि इस phone में थोड़ी बहुत gaming तो चल ही जाएगी जी हां मैंने भी ट्राइग किया जैसे कि आप जानते कि इस phone में हेटिंग की प्रॉब्लम आती है जैसे कि अक्सर कहते है कि मेरा क्रण हो गया है तो वह प्रॉब्लम मुझे देखने को मिली है अगली बात करते हैं इस phone के camera की जाहे वह बात करें हम इसे टीन में के पकीछे की और मिलता है तो इस phone काफी अच्छे मिलते हैं और जैसे की स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग कैमरा अच्छे से काम भी कर रहे हैं इवर मैं अपनी यूट्यूब वीडियो को कई यूट्यूब वीडियो को इस मोबाइल के कैमरा के साथ शूट करता हूं तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं कै प्रवाइब की जैसे के जानते हैं कि नॉन रिमोवेबल बैटरी 4000 mAh की बैटरी मिलती है और 4000 जार में पिए साथ जार रुप के फोन में मिलना एक बड़ी बात है लेकिन एक कॉन भी है वो यह कि अगर आपको यह प्रता हुजन दे रहे हैं यह फास्ट चार्जिंग स्पो हो है fingerprint sensor का अब इस phone में हमें fingerprint sensor भी देखने को मिलता है 7000 रुपए के phone में fingerprint sensor मिलना काफी अच्छी बात है तो इस phone में fingerprint sensor मिलता है जो इसका एक प्रॉज है तो दोस्तों इस phone में हम multitasking भी कर सकते हैं जी हां यानि कि आप एक ही screen पर दो-दो apps को इकठे यूज़ कर सकते हैं इसे कहते हैं multitasking वह अलग बात है कि कुछ एप मल्टी टास्किंग को sport नहीं करते वह इस phone की गलती नहीं है वह आपकी apps की गलती है लेकिन इस phone में मुल्टी टास्किंग भी कर सकते हैं तो दोस्तों इस phone के camera में एक P.I.P. mode भी देखने को मिलता है और यह P.I.P. mode अपने SIM को यूज नहीं कर सकते हैं अगर आप अपने पॉन में dual SIM को यूज करना चाते हैं तो आप नहीं कर सकते हैं उसके लिए आपको लाइक करो शेयर करो और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा तो मैंने आप से नेक्स्ट वीडियो में अपने चैनल पर तो तब तक के लिए स्टे ट्यून वेद गिजब हो गया झाल